आपने अपने बुजुर्गों से यह कावत तो सुनी होगी कि गिलरी की पूच्चू ले तो धनकी बारी सोने लग जाती हैं और अगर नई सुनी तो फिकर नौट आज हम आपको सुनाएंगे और साथ में समझाएंगे भी कि आखिर गिलरी घर में आ जाए या फिर आप गिलरी की पूच्चू लेते हैं तो यह कावे शुब माना जाता हैं ऐसा क्यों? क्या कोई धार्मिक वजह ही है? वैसे एक बात तो तै है कि बात अगर धर्म से जुड़ी निकलती है तो समझ ले वो बात पूरी तरह से सची है गिलरी को देखना या उसे चूबर लेने से वैक्ति को सबागे की प्राप्ति होती है आमतोर पर गिलरी घर के आंगन या फिर बालकनी में नजर आ जाती है हमारे धर्म गंटों में गिलरी को देवी लक्समी का प्रतीक माना गया है तो चलिए हम आपको बताते हैं कि घर में गिलरी का बोलना क्या संकेत देता है घर में गिलरी का आना शुब माना जाता है यदि आपके घर के अंदर गिलरी बोल रही है तो यह एक अच्चा सुकुन है इसका अर्थ यह हो सकता है कि आपके घर के अंदर खुशियों के आने का संकेत है और गिलरी का बोलना बच्चों के सोर का भी प्रतीक है थांक्यू